नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रश्मि। bihar में शिक्षकों की तरफ से महा आंदोलन किया जाएगा। बता दें कि नियुक्ति को लेकर शिक्षकों में गुस्सा है और यही वजह है कि कल से इस महा आंदोलन की शुरुआत होने जा रही है। आपको बता दें कि शिक्षकों ने साफ तौर से कहा है कि सरकार सिर्फ और सिर्फ भटकाने का काम कर रही है। सरकार एक भी नियुक्ति की जो प्रक्रिया है उसकी शुरुआत सरकार ने नहीं की और यही वजह है कि अब गुस्सा शिक्षकों का फूट कर निकल पड़ा है। इसी को देखते हुए कल से जितने भी शिक्षक हैं उनकी तरफ से ये महा आंदोलन किया जाएगा। क्या कुछ कहना है शिक्षकों का, किस तरह से सरकार की खामियों को उन्होंने गिनवाया है और इस महा आंदोलन को लेकर क्या कुछ तैयारियां उनकी तरफ से की गई है, इस खबर से जुड़ी आपको सारी जानकारी देंगे। और इस महा आंदोलन में किस तरह से सरकार को घेरने की कवायद की जाएगी, इसकी भी जानकारी हम आपको इस खबर में देने जा रहे हैं। बता दें कि bihar में प्रारंभिक स्कूलों के लिए 94,000 सीटों पर चल रही बहाली प्रक्रिया का मुद्दा फिर से गरमाने लगा है। इसको लेकर शिक्षक अभ्यर्थी सोमवार से फिर से महाआंदोलन करने जा रहे हैं। अभ्यर्थियों का आरोप है कि वर्ष 2019 में चल रही बहाली प्रक्रिया को सरकार जानबूझकर पूरा नहीं करवा रही है और अभ्यर्थियों के भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रही है। बता दें कि न्यायालय के आदेश के बाद नियोजन इकाइयों में 2 फेज की काउंसलिंग भी करवाई गई थी, लेकिन 78,000 चयनित अभ्यर्थियों को पहले काउंसलिंग कराने से कोई फायदा नहीं मिला और बीच में पंचायत चुनाव की वजह से लागू आचार संहिता में नियुक्ति पत्र भी रुकवा दिया गया। अब एक तरफ काउंसलिंग से वंचित अभ्यर्थी सरकार के रवैये से नाराज हैं, तो वहीं चयनित 28,000 अभ्यर्थी नियुक्ति पत्र को लेकर बहुत आक्रोशित है। लंबे समय बाद शिक्षा मंत्री ने शिक्षक अभ्यर्थियों के मुद्दे पर बातचीत करते हुए कहा कि पंचायत चुनाव के बाद छठे चरण की नियुक्ति प्रक्रिया पूर्ण की जाएगी और बचे हुए काउंसलिंग कराए जाएंगे। साथ ही चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र भी दिया जाएगा। लेकिन अब इसको लेकर जो शिक्षक हैं उनका गुस्सा देखने को मिल रहा है। बता दें कि शिक्षा मंत्री के इस बयान के बाद भी पहले से आंदोलन का ऐलान कर चुके अभ्यर्थियों को कोई फर्क नहीं पड़ा है। उन्होंने मंत्री पर आरोप लगाते हुए इसे सरकार की साजिश करार दिया है। उन्होंने कहा है कि यह सब उनके आंदोलन को कमजोर करने की साजिश है, क्योंकि शिक्षा मंत्री ने इससे पहले भी कहा था कि 15 अगस्त तक नियुक्ति पत्र दे दी जाएगी, फिर दिवाली तक कहा गया कि नियुक्ति पत्र मिलेगी, लेकिन हर बार वो अपनी कही हुई बात पर कायम नहीं होते, जिसके बाद शिक्षकों का गुस्सा देखने को मिला है और इस महा आंदोलन को करने का जो ऐलान है वो उनकी तरफ से कर दिया गया है। बता दें कि कल से जितने भी शिक्षक हैं उनकी तरफ से महा आंदोलन किया जाएगा। सरकार को घेरने की जो कोशिश है वो उनकी तरफ से की जाएगी, क्योंकि लगातार जो नियुक्ति की प्रक्रिया है उसे सरकार टालती हुई नजर आ रही है। पहले दिवाली की वजह से इसे टाल दिया गया और इसके बाद पंचायत चुनाव को लेकर लगातार ये कई महीनों से टलता हुआ आ रहा है और यही वजह है कि सीधे आरोप सरकार पर लगा है कि सरकार जानबूझकर नियुक्ति की प्रक्रिया नहीं करवा रही और यही वजह है कि शिक्षक अब सरकार की बातों में नहीं आने वाले और उनकी तरफ से ये महा आंदोलन किया जाएगा। अब देखने वाली बात होती है कि कल जब शिक्षक इस महा आंदोलन को करते हैं तो क्या कुछ तस्वीरें उस वक्त निकलकर सामने आती है और सरकार को किस तरह से घेरते हुए शिक्षक अब जो है सड़कों पर दिखाई देते हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहिए News4Nation के साथ। नमस्कार।